Dear students, myself Dr.Ajay Sharma, Associate Professor, Department of Botany, Government Bangur College, Didwana. हम origin and evolution of gymnosperms पढ़ रहे थे। इसका आज हम आठवां भाग पढ़ेंगे, उत्पत्ति और उद्विकास जिम्नोस्पर्म्स का, अनावृत बीजियों का, इसका आठवां भाग हम पढ़ेंगे। अभी तक हम आ, इसके जो ओव्यूल है इससे रिलेटेड हम थ्योरीज का अध्ययन कर रहे थे। पहली थ्योरी हमने पढ़ ली थी टिलोम थ्योरी। अब दूसरी थ्योरी हम आज स्टार्ट करेंगे, न्यूसेलर मॉडिफिकेशन कॉन्सेप्ट। इसको न्यूसेलर मॉडिफिकेशन कॉन्सेप्ट कहा जाता है। This theory was put forth and later elaborated by Andrews. ये थ्योरी 1961 में पहले भी एंड्रयूज ने रखी और फिर इसको जो इसका विस्तृत अध्ययन करके इसके बारे में विस्तृत जानकारी जो है वो एंड्रयू ने 1961, 1961 में दी थी। This concept makes use of synapteroid synapterid fern megasporangium. जो एक फर्न थी उसके मेगास्पोरेंजियम के ऊपर ये पूरी थ्योरी जो है वो बेस्ड है। और फर्न कौन सी थी? Steropteris bunstlandica, which exhibit two megaspore in upper half the spore, upper half of the sporangium. उसकी बीजाणुधानी का जो ऊपर वाला भाग था उसमें दो मेगास्पोर पाए जाते थे। ठीक है, तो इस सिनोप्टेरिड फर्न का जो गुरु बीजाणुधानी है उसके आधार पर ये थ्योरी दी गई है एंड्रयू के द्वारा 1961 में। The lower half is sterile and is supplied by a single, single vascular strand. तो जो इस बीजाणुधानी का अपर भाग में तो दो मेगास्पोर्स थे, दो गुरु बीजाणु थे, नीचे वाला भाग स्टेराइल था, उसमें एक सिंगल संवहन बंडल था या संवहन स्ट्रैंड था, वास्कुलर बंडल की सप्लाई थी इसके अंदर, मतलब ये है। अकॉर्डिंग टू दिस कॉन्सेप्ट, इस कॉन्सेप्ट के अनुसार reduction in the number of megaspores to one, its sinking and branching of vascular strand to encircle it. तो इस कॉन्सेप्ट के अनुसार क्या था, जो मेगास्पोर या गुरु बीजाणु का नंबर है वो रिड्यूस हो रहा था, कम हो रहा था, एक पर आ रहा था, यानी कि केवल एक मेगास्पोर मेगास्पोरेंजियम में बचता है। सिंक यानी कि वो अभी तक टॉप पे था, उससे नीचे की तरफ बैठ गया, तले में बैठ गया उसके मेगा मेगास्पोरेंजियम के, और वास्कुलर जो स्ट्रैंड था वो ब्रांच होके इसको शाखित होकर इसको चारों तरफ से घेर लेता है, encircle it. Followed by little modification resulted in development of integument and finally ovule. और धीरे धीरे क्या मॉडिफिकेशन हुआ कि एक भित्ति इस ओव्यूल को चारों तरफ से घेर लेती है और फाइनली एक ओव्यूल या बीजांड का निर्माण होता है। The fused nucellus and integument of lignopterid seeds provide support to this theory. Lignopterid जो सीड्स थे, ये एक, अ, ग्रुप है प्लांट्स का, अ, फर्न्स का, अ, प्लांट्स का, इसमें न्यूसिलस और इंटेगुमेंट, न्यूसिलस और उसकी भित्ति फ्यूज्ड है, जो इस थ्योरी को सपोर्ट करती है। ये देखिए इस चित्र के अंदर आप देखेंगे, ये जो फर्न हमने बताई थी उसमें मेगास्पोरेंजियम में दो मेगास्पोर्स हैं, these are megaspores, ठीक है। धीरे धीरे, और ये एक नीचे ये वास्कुलर बंडल है, ये जो है ये इसकी वास्कुलर सप्लाई है। तो धीरे धीरे, आ, जो है एक तो नंबर दोनों, अ, रिड्यूस हो जाएगा, ठीक है। मेगास्पोर एक बच गया, देखिए यहाँ तक आते आते, और जो ये वास्कुलर सप्लाई है ये ब्रांच होने लगी, ये देखिए ये शाखित हो गई, ये धीरे धीरे इसको घेरती जा रही है, और जो ऊपर का स्टेराइल हिस्सा बच गया स्पोरेंजियम का, वो धीरे धीरे इंटेगुमेंट में या आवरण में कन्वर्ट हो गया। ये देखिए ये फाइनली एक मैच्योर जो है ओव्यूल का संरचना है, जिसमें एक मेगास्पोर है पूरा न्यूसिलस से भरा हुआ, ये इंटेगुमेंट इसकी जिसमें वास्कुलर सप्लाई जा रही है, और ये इसका माइक्रोपाइल होता है। इस प्रकार से ये थ्योरी एम्ब्रियो, अ, ओव्यूल के इवोल्यूशन से रिलेटेड थी एंड्रयू की, जो 1961 में इन्होंने दी थी। Origin and evolution of male gametophyte, इसके बाद हम पढ़ेंगे origin and evolution of male gametophyte. The pollen grains of most of fossil gymnosperms except of coniferales and taxales are almost uniform in possessing a layer of parietal cell surrounding the centrally located spermatogenous tissue region. देखिए कोनिफेरल्स और टेक्सेल्स को छोड़ दें अगर हम, तो सभी जो फॉसिल जिम्नोस्पर्म्स थे उसमें जो स्पोरोजिनस टिश्यूज था, यानी कि जिससे स्पोर्स विकसित हो रहे हैं, उसको एक पेराइटल सेल या भित्तीय कोशिकाओं की लेयर चारों तरफ से घेरी होती, घेरे हुए होती थी, ठीक है। सेंट्रली लोकेटेड स्पर, अ, स्पर्मेटोजिनस रीजन को, यानी कि जो स्पर्म्स बनाने वाला रीजन है या सेल्स हैं जो हैं, उनको चारों तरफ से एक पेराइटल या भित्तीय लेयर जो है वो पेराइटल सेल्स की घेरे हुए होती है प्रत्येक पॉलिन ग्रेन के अंदर, कॉनिफेरल्स और टेक्सिल्स को छोड़कर जितने भी फॉसिल्स थे। The layer of parietal cells probably represents an antheridial jacket. इस जो पेराइटल टिश्यू या पेराइटल सेल्स का भित्तीय कोशिकाओं का जो आवरण बना हुआ है, इसको हम एंथ्रीडियल जैकेट या पुंधानी, अ, जो हमारी थी उसकी कवर के रूप में हम इसको मान सकते हैं।
A reduction in the antheridial jacket and the simultaneous formation of a pollen tube has been observed between the fossil gymnosperms and the extant force forms. The layer of parietal cell properly, uh, the reduction in the antheridial jacket and the simultaneous formation of a pollen tube has been observed between the fossil gymnosperms and the extant forms. यानी कि जो ये एंथ्रीडियल जैकेट था ये धीरे-धीरे कम हो गया और इसके बाद साथ-साथ एक पोलन ट्यूब जो है वो देखी गई, अ, जो फॉसिल जिम्नोस्पर्म्स थे और उससे आगे जो उसकी extended next year next decades में आने वाली जो उससे नेक्स्ट जनरेशन्स थी उनमें हमने ये पोलन ट्यूब का बनना और इस एंथ्रीडियल जैकेट का रिडक्शन देखा, ऑब्जर्व किया। A homology probably exists between the, the tube cell of the modern gymnosperms and the antheridial jacket of Paleozoic uh, gymnosperm. Homology यानी कि एक समानता इन्होंने देखी जो मॉडर्न जिम्नोस्पर्म्स के अंदर ट्यूब सेल पाई जा रही है उसमें और जो पैलियोजोइक जिम्नोस्पर्म थे, पैलियोजोइक एरा के जो जिम्नोस्पर्म्स थे उनके एंथ्रीडियल जैकेट के अंदर समानता पाई गई। होमोलॉजी मानी समानता से मतलब है। In Piniaceae two senescent primary prothallial cells are produced from the embryonal cell of the microspore. जो पिनिएसी थी, पाइनस वाला जो फैमिली है, उसमें हमने क्या देखा, जो प्रोथेथि, जो एम्ब्रियोनल माइक्रोस्पोर का हिस्सा था उससे टिप के ऊपर दो प्राइमरी प्रोथेलियल सेल बनती है। ठीक, जो डिवीजन के टाइम हम जब साइकस में भी पढ़ेंगे, हम मेल गैमेटोफाइट का फॉर्मेशन उसमें देखेंगे, तो इस माइक्रोस्कोप के ऊपर दो प्राइमरी प्रोथेलियल सेल पाई जाती हैं। In Taxaceae, Taxodiaceae, Cupressaceae and Cephalotaxaceae, Taxaceae, Taxodiaceae, Cupressaceae and Cephalotaxaceae there is no prothallial cell. इन सभी फैमिलीज के अंदर प्रोथेलियल सेल अनुपस्थित होती हैं। In Araucariaceae and Podocarpaceae the prothallial cell show secondary proliferation, यानी कि इन ओरोकेरिएसी में और पोडोकार्पेसी में जो प्रोथेलियल सेल्स हैं वो एक सेकेंडरी उत्पत्ति के रूप में दिखाई देते हैं, प्रोलिफरेशन या उत्पत्ति के रूप में दिखाई देते हैं। The ontogeny of male gametophyte in Araucariaceae resembles greatly with Piniaceae. तो जो डेवलपमेंट है, ऑन्टोजेनी से मतलब है जो पूरा फर्स्ट सेल से लेके लास्ट तक का इसका जो डेवलपमेंट है मेल गैमेटोफाइट का, वो ओरियोकेसी और, और सॉरी और ओरेकेरिएसी और पिनिएसी के अंदर समान होता है।
Greatly resembles with Pinaceae, यानी कि पीनिएसी के से समानता रखता है। In Gnetales the prothallial cells are generally absent. Spon 1974, एक जिम्नोस्पर्म्स के अंदर स्पॉन का नाम आता है, टेरिडोफाइट्स का है मेन तो, लेकिन स्पॉन ने 1974 में ये बताया कि जो नीटेल्स हैं इसके अंदर प्रोथेलियल सेल्स इसके मेल गैमेटोफाइट में अनुपस्थित होती है। The male gametes और sperms are ciliated and motile in Cycas. Cycas के अंदर जो मेल गैमीट आपको मिलेगा या जिम्नो जो स्पर्म मिलेगा वो मोटाइल होता है, सीलिया है उसके ऊपर और वो मोटाइल होता है, गतिशील होता है। In coniferales and Gnetales however naked nuclei present in place of motile ciliated ones. जबकि कोनिफेरेल्स और नीटेल्स में जो हायर ग्रुप्स अगले आ गए साइकस के बाद, आ, उनके अंदर जो मेल गैमीट है वो नेकेड है, उसके ऊपर कोई सीलिया नहीं है और नॉन मोटाइल होते हैं। ठीक है, लिखा है are present in place of motile and ciliated ones, यानी कि वो नॉन मोटाइल है, केवल नेकेड न्यूक्लियाई वहाँ मेल स्पर्म का या मेल गैमीट का कार्य करता है। In Ephedra a deeply situated pollen chamber and archegonial neck neck is present. Ephedra के अंदर एक पॉलिन चैम्बर है डीपली सिचुएटेड ओव्यूल के ऊपर, और आर्चिगोनिया की नेक, लंबी नेक भी उसमें प्रेजेंट होती है। इस प्रकार ये मेल गैमेटोफाइट का इवोल्यूशन है। ये देखिए डेवलपमेंट ऑफ मेल गैमेटोफाइट, ये मेल स्पोर है, ये देखिए ये मेल स्पोर है, एक्साइन माइक्रोस्पोर जिसको हम बोलते हैं, दैट इज माइक्रोस्पोर, फूड है इसके अंदर और इसकी एक्साइन एक्नाइन है। तो फिर सबसे पहला जो विभाजन हुआ, ये पहला विभाजन, एक प्रोथेलियल सेल बनी और ये ट्यूब सेल बन रही है। फिर इस प्रोथेलियल ट्यूब सेल में डिवीजन हुआ जिससे एक ये जनरेटिव सेल बनी और एक ट्यूब सेल बनी। तो अलग-अलग आप आगे पढ़ोगे कि अलग-अलग स्टेज पर पॉलिन के अंदर सेल्स होती हैं, कितनी सेल का नंबर है, दो, तीन, चार, पाँच, ये अलग-अलग आपको प्लांट्स के अंदर, जिम्नोस्पर्म्स के अंदर देखने को मिलेगा। तो आमतौर से ये फिर ट्यूब सेल जो बनी ये आगे ये, जो है पॉलिन ट्यूब में कन्वर्ट होती चली गई, और जो ये जनरेटिव सेल थी ये प्रोथेलियल सेल के ऊपर ये मेल गैमीट बनाने का कार्य करती है।
इसके बाद कंक्लूजन है, इसको अब समाप्त करेंगे, बहुत बड़ा हो गया, एक फीमेल गैमेटोफाइट का रह गया है, इसको चाहें तो आप, मैं नोट्स डालूंगा उसमें देख लें। Gymnosperms form a small group of plant kingdom and are represented by only about 70 genera and 725 species. बहुत छोटा सा ग्रुप है प्लांट्स का जिसमें केवल 70 जनरा और उनकी 725 स्पीशीज पाई जाती हैं। In spite of being represented by such a small number, the representatives of these groups are widely distributed throughout the world. इतने कम संख्या होने के बाद भी ये जो ग्रुप है इसके रिप्रेजेंटेटिव पूरे वर्ल्ड में दूर दूर तक फैले हुए पाए जाते हैं। And no many mountains they form a dominant part of the and on many mountains they form a dominant part of the vegetation. और बहुत से ऐसे हमारे पहाड़ हैं जिनके ऊपर ये डोमिनेंट वेजिटेशन के रूप में पाए जाते हैं। Gymnosperm are most ancient and a history of fossil records indicates that they once formed a, uh, predominant part of Earth's vegetation. Gymnosperm बहुत पुराने प्लांट्स हैं, जो ये हमने अभी तक पढ़ा उस हिसाब से आप देख रहे हैं कि कहाँ से शुरू होकर, अ, डिवोनियन और, अ, जितना इनका पूरा विकास था वो आपने सारा शुरू से देखा, वहाँ से शुरू होकर और ये आज तक भी कई इलाकों में डोमिनेंट वेजिटेशन के रूप में पाए जाते हैं। बहुत, अ, जो है हमको पूरी अगर हम अर्थ की लाइफ देखें तो उसके ऊपर हम इस, अ, जिम्नोस्पर्म्स को एक प्योर वेजिटेशन के रूप में हम इसको पाएंगे। The lower gymnosperms such as members of Cycadales show resemblance with the higher cryptogams, that is pteridophytes. जो लोअर जिम्नोस्पर्म्स थे, जो साइकेडेल्स के मेंबर थे, आप देखेंगे उनको, उनका जो है, अ, समानता हमने देखी हायर क्रिप्टोगैम्स, जो हायर टेरिडोफाइट्स थे उनसे हमने इनकी समानता देखी, जो फर्न्स वगैरह हम देख रहे थे उनसे। Whereas the higher gymnosperms such as the Gnetales and Coniferales resembles members of angiosperms to some extent. और इसके अलावा जो हायर जिम्नोस्पर्म्स हैं, नीटेल्स और कोनिफेरल्स के मेंबर्स, वो समानता शो करते हैं एंजियोस्पर्म्स के साथ, आवृत बीजियों के साथ काफ़ी चीज़ों में। Gymnosperms thus form a bridge between the pteridophytes and gymnosperms and have therefore been referred as phanerogams without ovary by Goebel. इस प्रकार हमने देखा जो जिम्नोस्पर्म्स हैं वो टेरिडोफाइट्स और एंजियोस्पर्म्स के बीच में एक सेतु का कार्य करते हैं, क्योंकि दोनों फॉर्म से मिलते हुए लक्षण इनके अंदर पाए जाते हैं। लोअर जो जिम्नोस्पर्म्स थे वो टेरिडोफाइट से मेल खा रहे थे, जो हायर जिम्नोस्पर्म्स थे वो एंजियोस्पर्म से मेल खा रहे थे। तो इसलिए इनको गोबल ने फेनरोगैम्स विदाउट ओवरी कहा, ऐसे फेनरोगैम्स कहा जिनके अंदर ओवरी का अभाव था। ठीक है, थैंक्स। अब उम्मीद है आपको ये पूरा आपने इवोल्यूशन पढ़ लिया। एक फीमेल गैमेटोफाइट का रह गया है, देखेंगे अगर मिलता है तो नेक्स्ट वीडियो में उसको डिस्कस करेंगे, नहीं तो आप उसको मैं नोट्स डालूंगा उससे पढ़ लें। और इस कोविड काल में ये वीडियो केवल आपकी स्टडी के लिए बनाया जा रहा है। इसमें जितना भी लिटरेचर या डायग्राम जो भी मैंने यूज़ किए हैं उन सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद जिन सोर्सेज से मैंने इनको प्राप्त किया है। थैंक्स।